Hello friends, welcome to my YouTube channel farming minds. आज का जो वीडियो है आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पौधों को हम कैसे स्वस्थ बनाए रख सकते हैं। कुछ ऐसी छोटी-छोटी टिप्स होती है जिन्हें कि हम फॉलो कर हमारे पौधों को हमेशा स्वस्थ बनाए रख सकते हैं। हम सभी चाहते हैं कि हमने जो भी सब्जियां या फल फूल के जो पौधे लगाए हैं वो हमेशा स्वस्थ रहे और हमें अच्छा उत्पादन दे। इसके लिए हमें कुछ बातों का ध्यान रखना है, जैसे कब हमें पौधों को फर्टिलाइज़र देना है, कब पौधों की कटिंग करनी है और कब पौधे की हमें गुड़ाई करनी है, किस तरीके से करनी है, कैसे हमें फर्टिलाइज़र देना है। ये कुछ छोटी-छोटी बातें होती है जिनका कि हम ध्यान रख पौधों को हमेशा स्वस्थ बनाए रख सकते हैं और एक अच्छा उत्पादन हम उनसे ले सकते हैं। कई बार होता यह है कि हम पौधों को खाद, पानी, गुड़ाई ये सब समय पर करते भी हैं, बट उसके बावजूद भी हमारा जो पौधा है वो सही से ग्रोथ नहीं करता है। इसका रीज़न ये है कि या तो हम पौधों को जो चीज़ चाहिए वो नहीं दे पा रहे हैं, या हम उसे टाइम पर नहीं कर पा रहे हैं, या तो हमारा तरीका सही नहीं है। तो इसी रीज़न से पौधा जो है वो हमें हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट नहीं दे पाता है। जैसे हमें पौधों को यदि फर्टिलाइज़र देना होता है तो आप उसका भी एक सही तरीका होता है कि आप पहले अपने गमले की मिट्टी की गुड़ाई करें, या तो यदि कोई खरपतवार निकल आई है तो उसे हटा दीजिए। और फर्टिलाइज़र देने से पहले हमें इस बात का ध्यान।
ज़रूर रखना चाहिए कि फर्टिलाइज़र या तो हम पौधों को सुबह के टाइम पर दें या शाम के टाइम पर दें। दोपहर के टाइम पर फर्टिलाइज़र नहीं देना चाहिए। और पौधों की ग्रोथ को बनाए रखने के लिए
पौधों की कटिंग भी बहुत ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है, क्योंकि पौधों की कटिंग करने से पौधों में पैदावार अधिक होती है। जैसे टमाटर के पौधे में one G, two G cutting maximum करते हैं। कटिंग करने से पौधों की ग्रोथ कम होती है और पैदावार अधिक से अधिक निकलती है, कटिंग करने से नई नई ब्रांचेस आती है और फिर फल फूल जो है ज़्यादा मात्रा में लगते हैं।
क्योंकि
आगे के कुछ वीडियोस में मैं बताऊंगी कि कैसे हम टमाटर के पौधों की कटिंग, मिर्च के पौधों की कटिंग बड़े ही आसानी से कर सकते हैं और एक अच्छा उत्पादन हम उनसे ले सकते हैं। कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि हम जो घर में पौधे लगाते हैं वो पौधा खूब ग्रोथ करता जाता है, लेकिन उसमें फल फूल अच्छे से आते नहीं हैं। उसका एक रीज़न यह भी होता है कि या तो उससे सही टाइम पर फर्टिलाइज़र नहीं मिला है या उसकी कटिंग नहीं हुई है। यदि आप पौधों की कटिंग करोगे समय समय पर तो आपको अच्छा उत्पादन मिलेगा। और जो बेला वाली सब्जियां होती हैं जैसे गिलकी, कद्दू, लौकी, इनकी भी कटिंग होती है। तो कटिंग करने का मेन जो एम है कि इसमें हमें पैदावार अच्छी मिलती है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि हमें पौधों को फर्टिलाइज़र कैसे देना है। पहले आप फर्टिलाइज़र देने से पहले गमले की मिट्टी को अच्छी तरह से गुड़ाई कर दीजिए और चेक कर लीजिए कि इसमें बहुत ज़्यादा मॉइस्चर तो नहीं है। मिट्टी बहुत ज़्यादा सूखी भी नहीं होनी चाहिए और इसमें बहुत नमी भी नहीं होनी चाहिए। एक नॉर्मल मॉइस्चर इसमें बना रहना चाहिए। तो पहले आप अच्छी तरीके से इसकी गुड़ाई कर लीजिए, उसके बाद अब हम इसमें फर्टिलाइज़र देंगे। तो ये जो फर्टिलाइज़र है मैंने इसमें वर्मी कंपोस्ट, गोबर की खाद और कोकोपीट तीनों की इक्वल क्वांटिटीज़ ली है। अभी ये गर्मी का मौसम चल रहा है, इसलिए हमने कोकोपीट भी इसमें इक्वल क्वांटिटी में लिया है, क्योंकि कोकोपीट जो है वो मिट्टी में नमी बनाए रखने का काम करता है। वो बहुत देर तक अपने अंदर पानी को एब्जॉर्ब करके रखता है। पौधों को फर्टिलाइज़र देने का सही तरीका है कि फर्टिलाइज़र को पौधों की रूट्स पर डालिए और फिर पाँच से छः घंटे तक आप उसे पानी नहीं देंगे। पाँच से छः घंटे के बाद ही आप पौधों को पानी दीजिए। यदि आप इस तरह से पौधों की देखरेख करेंगे तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा।